Hello guys, welcome back to my YouTube channel T S Agri Academy. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे B S C AG six semester को लेकर, जो कि हमारे अगला एग्जाम पेपर होने वाला है। Manure and fertilizer का, सॉइल साइंस का सब्जेक्ट का जो एक कोर्स है manure and fertilizer, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस को लेकर। दोस्तों इससे पहले इस सब्जेक्ट के हम कोर्स के करीब तीन क्लासेस करा चुके हैं, यानी कि इस क्लास के तीन पार्ट पहले से हो चुके हैं, जिनका लिंक नीचे बायो में दिया गया है। अगर आप लोगों को क्लास पसंद आए तो जाकर के पीछे भी वो क्लासेस आप लोग वॉच कर सकते हैं और अपना एग्जाम अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कि क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी वन से शुरू करेंगे। एक सौ बीस क्वेश्चन हम लोग इस क्लास के पहले ही करा चुके हैं, एक सौ इक्कीस का जो है आज ये करने वाले हैं। जैसे कि राइजोबियम कल्चर में प्रयोग से निम्न किस तरह की फसल में उत्पादन में वृद्धि होती है, यानी किस तरीके की फसल के उत्पादन में वृद्धि होती है राइजोबियम कल्चर का उपयोग करके। दोस्तों किसका, तो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दलहनी फसलों में राइजोबियम कल्चर का उपयोग करके हम लोग फसल में वृद्धि कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, राइजोबियम इकार्नकुलेट में दलहन में वृद्धि होती है, यानी कि कितने परसेंट तक वृद्धि होती है। ऑप्शन नंबर हमारे दिया गया है सत्तर, अस्सी, पैंसठ और पचासी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पैंसठ प्रतिशत तक वृद्धि होती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। नेक्स्ट में दिया गया है वन ट्वेंटी थ्री, एजोक्टोबैक्टर से खाद्य फसलों में उत्पादन में कितने प्रतिशत वृद्धि देखी गई है, यानी एजो एजोक्टोबैक्टर का उपयोग करके फसल में कितने प्रतिशत तक वृद्धि पाई जाती है, तो होती है। करेक्ट आंसर इनमें से कोई नहीं, जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों पंद्रह से बीस परसेंट हमारा करेक्ट होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ ये राइट होगा, मगर इसमें दिया गया है तो इसीलिए इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में दिया गया है राइजोबियम एजोस्पाइरिलम से ज्वार एवं बाजरा से उत्पादन में कितने प्रतिशत तक वृद्धि देखी गई। एजोस्पाइरिलम का ज्वार बाजरा में उपयोग करके कितने परसेंट तक वृद्धि होती है, तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, सात से बहत्तर परसेंट तक, सत्तर से बहत्तर परसेंट तक वृद्धि होती है। करेक्ट आंसर चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में कि एक सौ पच्चीस नील हरित शैवाल यानी कि बीजीए ब्लू ग्रीन एल्गी से धान के उत्पादन में कितने परसेंट तक वृद्धि देखी जा सकती है या देखी गई है, तो correct answer option number D होगा, दस से चौबीस परसेंट तक इसकी वृद्धि होती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। नेक्स्ट में दिया गया है कि अजोला से धान के उत्पादन में कितने परसेंट वृद्धि होती है। दोस्तों यहाँ अजोला होना चाहिए, मिसप्रिंट लिखा है कि, तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों तेरह से तैंतीस परसेंट तक वृद्धि होती है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी सेवन कि एजोस्पाइरिलम एवं एजोटोबैक्टर के प्रयोग से नाइट्रोजन की बचत होती है। दोस्तों कितनी बचत होती है, तो करेक्ट आंसर है एजोस्पाइरिलम का जो उपयोग करते हैं तो नाइट्रोजन की बचत हमारी बीस से तीस परसेंट किलोग्राम तक हो जाती है, बीस से तीस किलोग्राम तक नाइट्रोजन की बचत हो जाती है। नेक्स्ट है कि प्रति हेक्टेयर भूमि में वायुमंडलीय नाइट्रोजन की मात्रा होती है। दोस्तों प्रति हेक्टेयर भूमि में जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन होती है कितनी मात्रा होती है दोस्तों, करेक्ट आंसर है यानी कि अस्सी हज़ार टन जो है वायुमंडलीय नाइट्रोजन होती है। इसके चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में वन ट्वेंटी नाइन राइजोबियम निम्न में से किस वर्ग का जैव उर्वरक है। दोस्तों राइजोबियम किस वर्ग का जैव उर्वरक है, तो करेक्ट आंसर है सिम्बायोटिक एन फिक्सेशन बैक्टीरिया, यानी कि सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन थर्टी पर।
सिम्बायोटिक एन फिक्सेशन बैक्टीरिया के द्वारा संचित नाइट्रोजन एवं अमोनियम सल्फेट के मध्य क्या अनुपात होता है? तो दोस्तों क्या अनुपात होता है? वन अनुपात टेन, ऑप्शन नंबर हमारा ए राइट होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया गया है नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी किस वर्ग का जैव उर्वरक है? तो दोस्तों किस वर्ग का है? Option number C phosphorus solubilising यानी माइक्रो ऑर्गेनिज ऑर्गेनिज्म का उर्वरक है। ठीक है, जैव उर्वरक है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। अघुलनशील अघुलनशील अकार्बनिक फास्फेट को सरल एवं अघुलनशील अवस्था में बदलने वाले बैक्टीरिया, फंगस एवं एक्टिनोमाइसिटीज निम्न में से किस वर्ग के जैव उर्वरक हैं? किस वर्ग के जैव उर्वरक हैं? तो दोस्तों यह है ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट होगा, फास्फोरस सेलुलाइजेशन माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी कि ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया गया है एक सौ तैंतीस असम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया द्वारा संचित नाइट्रोजन और अमोनियम सल्फेट के मध्य क्या अनुपात होता है? दोस्तों क्या अनुपात होता है? ऑप्शन नंबर सी दो से तीन पर दो अनुपात तीन का अनुपात होता है, यानी सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया द्वारा जो नाइट्रोजन और अमोनियम सल्फेट संचित की जाती है वो दो अनुपात तीन के अनुपात में संचित की जाती है। चलते हैं नेक्स्ट में, निम्न में से तीव्र गति से बढ़ने वाला राइजोबियम कौन सा है? तो दोस्तों सबसे जो तीव्र गति से राइजोबियम बढ़ता है वो राइजोबियम फैसियोलाई जो है सबसे अधिक गति से बढ़ता है। सॉरी ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट होगा, ब्रेडी ब्रेडी राइजोबियम, ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फाइव में दिया गया है मटर के पौधे की जड़ों की गांठ में निम्न में से कौन सा राइजोबियम पाया जाता है? मटर की जो गांठें होती हैं उसमें कौन सा राइजोबियम पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए है राइजोबियम टेरिफोली, राइजोबियम टेरिफोली नामक जीवाणु पाया जाता है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। अल्फा वर्ग के पौधों की जड़ों की गांठों में निम्न में से कौन सा राइजोबियम स्पीसीज पाया जाता है? जो अल्फा वर्ग के गांठों में राइजोबियम स्पीसीज है कौन से वर्ग का होता है? तो ऑप्शन नंबर ए है राइजोबियम मोलीटोली पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट है गाइस, जो कि हमारा ऑप्शन दिया गया है राइजोबियम मोलीटोली। ओके, अल्फा वर्ग के जो जड़ों में गांठों में राइजोबियम पाई स्पीसीज पाई जाती है अल्फा मोलीटोली। ठीक है, नेक्स्ट राइजोबियम मोलीटोली। नेक्स्ट है option number thirty, question number thirty one thirty seven, calcite का सूत्र, कैल्साइट कैल्साइट का सूत्र क्या होता है दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी है C A C O three, calcite का सूत्र जो होता है ऑप्शन नंबर हमारा डी राइट होगा। चलते हैं वन थर्टी एट पे, थर्टी एट में दिया गया है मोलिब्डेनम की उपलब्धता अधिक होती है। दोस्तों मोलिब्डेनम की उपलब्धता सबसे अधिक किस पर होती है, किस पीएच पर होती है? तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, सेवन पीएच पर सबसे अधिक होती है, जो कि हमारा सामान्य पीएच होता है। नेक्स्ट है कि एक किलोग्राम नाइट्रोजन बराबर होती है। दोस्तों एक किलोग्राम नाइट्रोजन में कितनी यूरिया पाई जाती है, यानी कितनी यूरिया डालने पर हमें एक किलोग्राम नाइट्रोजन प्राप्त होगी? तो दोस्तों two point one seven kilogram, two point one seven option number हमारा बी राइट होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। चलो कि धान के पानी भरे खेत में शैवाल द्वारा प्रति हेक्टेयर स्थिर किए जाने वाली नाइट्रोजन की मात्रा होती है। तो दोस्तों जो धान के पानी भरे शैवाल के खेत होते हैं उसमें प्रति हेक्टेयर जो स्थिर की जाती है नाइट्रोजन कितने प्रति हेक्टेयर स्थिर की जाती है? तो ऑप्शन ए है, सी है, 35 से 40 किलोग्राम तक नाइट्रोजन फिक्सेशन किया जाता है पानी भरे खेत में शैवाल के द्वारा। नेक्स्ट है कि सिंगल सुपर फास्फेट में फा, फास्फेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सिंगल सुपर फास्फेट का जो रासायनिक सूत्र होता है guys option number A C A bracket H P P O two, option number हमारा ए राइट होगा, सिंगल सुपर फास्फेट का जो सूत्र होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, नाइट्रोजन की सबसे अधिक मात्रा पाई जाती है। तो दोस्तों सबसे अधिक नाइट्रोजन की मात्रा किसमें पाई जाती है? वो पाई जाती है पोल्ट्री मैन्योर में, यानी कि मुर्गी के द्वारा जो उसका निकाला हुआ होता है वो पोल्ट्री मैन्योर में पाया जाता है, मुर्गी की जो खाद बनाई जाती है उसमें। ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट होगा, सबसे अधिक नाइट्रोजन पोल्ट्री में पाई जाती है जो कि सेवन परसेंट तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्फोरस उर्वरक का फसलों में अच्छा प्रभाव दिखाई पड़ता है, यानी फास्फोरस उर्वरक का फसलों पर अच्छा प्रभाव पड़ता है किस कारण से? प्लेसमेंट से, प्लेसमेंट प्लेसमेंट से जो है अच्छा प्रभाव दिखाई पड़ता है। ऑप्शन ए राइट होगा वन फोर्टी थ्री का। नेक्स्ट है, पायराइट में गंधक की मात्रा होती है। पायराइट में गंधक की मात्रा क्या रहती है दोस्तों? वो होती है सोलह से बाईस परसेंट तक। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस का। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में कि साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन है क्या है दोस्तों? ये क्या नाम है उसका, रासायनिक नाम है, किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो जो साइनोकोबालामिन है ऑप्शन नंबर ए है विटामिन बी वन होगा यहाँ पर, विटामिन बी वन साइनोकोबालामिन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में कि एन एनहाइड्रेस अमोनिया में नाइट्रोजन की मात्रा क्या होती है? एनहाइड्रेस जो अमोनिया होती है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा क्या रखी जाती है दोस्तों? नाइट्रोजन की मात्रा होती है ऑप्शन नंबर सी 82% तक रखी जाती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 147 में कि सिंगल सुपर फास्फेट में पीओ की प्रतिशत मात्रा होती है कितनी होती है दोस्तों? वो होती है सोलह परसेंट। ओके, सोलह परसेंट, ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडोल एसिड एसिटिक एसिड है दोस्तों, इंडोल एसिटिक एसिड किस प्रकार का है? वो है cyto sorry auxin acetic acid, auxin है हमारा, ऑप्शन नंबर ए राइट हुआ। इसको चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया है सिंचित एवं देर से बुआई की दशा में मैदानी क्षेत्र में गेहूं के लिए उर्वरक की मात्रा क्या रखी जाती है, यानी एनपीके की मात्रा क्या रखी जाती है सिंचित और बुआई की दशा देर से बुआई के लिए। तो करेक्ट आंसर हमारा इसका क्या होगा? वो होगा ऑप्शन नंबर डी अस्सी साठ चालीस, ऑप्शन नंबर डी अस्सी साठ चालीस। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंधक आवश्यक है। दोस्तों गंधक किसके लिए आवश्यक है? गंधक हमारा किसके लिए? प्रोटीन संश्लेषण में, मिथियोनिन संश्लेषण, बायोटिन संश्लेषण या उपयोग से भी। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि गंधक प्रोटीन संश्लेषण के लिए सहायक है। गाइस अगर आप लोगों को क्लास पसंद आ रही हो तो प्लीज़ channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट है 153 की बायो सुपर बना होता है। दोस्तों बायो सुपर किसका बना होता है? वो बना होता है जैव खाद और सुपर फास्फेट का। ऑप्शन नंबर हमारा ए राइट होगा 153 का। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन 154 में कि नाइट्रिफिकेशन का अंतिम उत्पाद है। दोस्तों नाइट्रिफिकेशन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तथा एनओ गैस या एनओ गैस या N H four. Correct answer option number C होगा एन ओ गैस, यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रिफिकेशन का जो अंतिम उत्पाद होता है नाइट्रस ऑक्साइड। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में वन फिफ्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा एक अम्लकारी उर्वरक नहीं है? दोस्तों इनमें कौन सा अम्लकारी उर्वरक नहीं है? तो, तो करेक्ट आंसर है कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, यानी कि कैन खाद अम्लकारी उर्वरक नहीं है। इसे कैन भी कैन खाद भी कहा जाता है, किसान खाद भी कहते हैं कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया है कि वन फिफ्टी फाइव कैल्शियम की कमी से के लक्षण पौधों में सर्वप्रथम देखे जाते हैं। तो दोस्तों कैल्शियम की कमी के जो लक्षण होते हैं वो शीर्ष पत्तियों पर देखे जाते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट होगा, शीर्ष पत्तियों पर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है, कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है? तो करेक्ट आंसर हमारा जो है वो गंधक, यानी कि कॉपर जो है वो सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी एट में कि गौण पादप तत्व यानी सेकेंडरी प्लांट न्यूट्रिएंट कौन सा है? तो दोस्तों सेकेंडरी प्लांट न्यूट्रिएंट जो है हमारा वो है उत्तर calcium sorry nitrogen, calcium, zinc और बोरान। तो दोस्तों वो है हमारा नाइट्रोजन, जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर हमारा ए है, नाइट्रोजन हमारा द्वितीय पोषक तत्व है। इस चलते हैं वन फिफ्टी नाइन में कि ऊसर भूमि में हरी खाद के लिए प्रति हेक्टेयर अनुमान अनुसिंचित बीज दर है, यानी कि ऊसर भूमि में हरी खाद के लिए प्रति हेक्टेयर ढैंचा की अनुसिंचित बीज दर है। तो ढैंचा की ऊसर भूमि में बुआई के लिए कितने प्रतिशत तक बोया जाता है? तो ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट होगा, सिक्सटी किलोग्राम तक ढैंचा की बुआई की जाती है ऊसर भूमि के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है सिक्सटी सिक्सटी नंबर मृदा में यूरिया का अपघटन मिलता है से मिलता है। मृदा में जो यूरिया का अपघटन है किससे मिलता है? कि ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट होगा, अमोनियम कार्बोनेट से मिलता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन सिक्सटी वन में, जिंक सल्फेट को नहीं मिलाया जाना चाहिए। जिंक सल्फेट को किसमें नहीं मिलाना चाहिए? तो दोस्तों जिंक सल्फेट है उसको हम लोग आप डीएपी में नहीं मिलाते हैं क्योंकि डीएपी हमारी नम हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है कि जस्ता किस रूप में पौधों द्वारा अवशोषित किया जाता है। दोस्तों जस्ते को किस रूप में अवशोषित करते हैं? तो जेड एन दो धनायन के रूप में अवशोषित किया जाता है पौधों के द्वारा। नेक्स्ट है कि सल्फर कोटेड यूरिया में नत्रजन की मात्रा कितनी होती है? तो सल्फर कोटेड यूरिया में नत्रजन की मात्रा होती है forty seven, forty six percent. Option number हमारा डी राइट होगा। इस चलते हैं question number forty one forty six sixty four में कि डीएपी में होता है। डीएपी में क्या क्या होता है दोस्तों? डीएपी में एनपी के तीनों होते हैं, एन तीनों नहीं होते हैं, तो यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर डी राइट होगा, अठारह परसेंट नाइट्रोजन और छियालीस परसेंट फास्फोरस, पोटास हमारा नहीं होता है। ठीक है, इस चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में वन सिक्सटी फाइव, कृषि में उपयोग होने वाली पाइराइट में सल्फर की मात्रा होती है। पाइराइट में जो सल्फर की मात्रा होती है कितनी होती है? वो ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट होगा, यानी कि ट्वेंटी टू परसेंट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में चलते हैं कि दलहनी फसलों में एनपीके की और फास्फोरस की पोटास देना चाहिए, किसके कित अनुपात में देना चाहिए? वन अनुपात दो अनुपात एक में देना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर सी राइट होगा। गाइस अगर आप लोगों को क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब जरूर करें। और इससे पहले इस क्लास के तीन पार्ट हो चुके हैं जिसका लिंक नीचे बायो में दिया गया है, आप लोग वहां जाकर ये वीडियो वॉच कर सकते हैं। दिया है उर्वरक में नाइट्रोजन की मात्रा प्रतिशत में एक मानकर तथा अन्य अनुपातिक मात्राओं को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं दोस्तों? करेक्ट आंसर जो हमारा है वो है इसमें ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उर्वरक अनुपात। इसको चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया है सिंगल सुपर फास्फेट में फास्फोरिक अम्ल की मात्रा कितनी होती है? जो सिंगल सुपर फास्फेट में फास्फोरिक अम्ल की मात्रा होती है पंद्रह से बीस परसेंट तक होती है। इसके चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में दिया गया है फास्फो फास्फाजिस्पम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? दोस्तों फास्फाजिस्पम का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C A S O two H O, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन जो रहेगा वन सेवेंटी कि इनवर्स उपज नाइट्रोजन नियम किसने प्रतिपादित किया? इनवर्स उपज नाइट्रोजन, इनवर्स यील्ड नाइट्रोजन जो नियम है किसने दिया था? वो दिया था ऑप्शन नंबर सी मिर्च किल ने, मिच लिर्क ने सन उन्नीस सौ नौ में। तो गाइस ये हमारी जो क्लास के चारों पार्ट आज कंप्लीट हुई। इसका नीचे जो बचे हुए तीन पार्ट हैं उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग वहां जाकर वो वीडियो वॉच कर सकते हैं, क्लासेस देख सकते हैं। और आप लोगों को क्लासेस पसंद आए तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब जरूर करें। Okay guys, thanks for watching. मिलेंगे हम next day next topic next class में। Okay, thanks for watching, take care.